पुरुशार्थ के लिए सिसंगा आयोजिन किया गया है तीवर पुरुशार्थ के लिए जैसे की इसका टाइडल भी है लास्ट सो फास्ट के लिए क्या पुरुशार्थ कि आगा है इसके उपर बिचारट डालेए ओमश्रंटी बाबा भी कहता है कि बच्छे जो लास्ट में बच्चा आएंगे वो फास्ट जा सकते है लेकिन उसकी वीधी है तो फास्ट किसमे जान जाते हो ग्यान और योग इस दो चीज़े है तो ग्यान के अंदर जो हम ग्यान सुनते है रोज वो याद नहीं रहता है तो उसको एक मुर्ली के पॉइंट अगर आप जो आपको अच्छा लगा वो मुर्ली के पॉइंट अगर आप लिख कर अपने जेब में रखते हो सबेरे दिन में शाम को अपने आपको बार बार याद दिलाते है तो ग्यान जो है आपके बुद्धी में सबेरे से रात तक जागर लिख के पॉइंट सुना आपने वो सबेरे से तो कैसे रहेगा उसकी विधी लिख कर अपने जेब में रखो माता एक अपने कीचन में रखो खाना खाने बैटने से पहले जिन में सबेरे शाम को तीन चाहिए कम से कम तीन भाई भी जो भी वेक्टी सामने कभी फोन आया किसे बात करो बिजनेस करो सब कुछ करो करते विए लाश्ट में अगर जेब में लिखा हो है तुरंत निकाल के पढ़के बता आज देखो बावा नहीं यह कहा था अर्थात आपके मुक से बार बार सुमृती से सबेरे से रात तकी मुर्ली के बढ़ एक ही दो चार में चाहिए एक ही मुर् कोई बात आती है बुद्धी समझाती है एक दूसरा त्यूरता चाहिए योग में एक है याद एक है योग और एक है तपस्या हमारी तपस्या है विकर्व विनाश करने के लहे हैं मेन हम इस इश्वरिय विश्विध्याले में आये जो आज भी मुटली में बाबा ने कहा ब अब इतनी तपस्या किया कोई फाइदा नहीं है अगर एक क्रोधी ने मिटा तो त्यूर पुर्शार्ति का अर्थ है तो हमारे अंदर हम इसी फास्ट योग करें फास्ट योग क्या विजी क्या है तो बैटे बाबाने सिंपल प्रमा कुमारिस में इश्वरिय विश्विध में सिंपल है आत्मा समझ करो अभी आत्मा कैसे समझे सामने वाला वैक्ति को तुमें देख रहा हूं यह भाई है पीन एक कौन है उसका परिचय नहीं है तो उसको पूछते है भैजी आपका नाम आप कहां से है आप क्या करते हो यह सब समझ में है तो मैंने उसको समझा ऐस आत्मा एक शब्द पता है उससे कुछ नहीं होगा तो आत्मा कौन आत्मिक चिंदन जहीं कब से कम पांच-दस मिने जबी भी आप योग में बैठते हो बैठते ही पहले मैं कौन मेरा रूम मेरे गुण मेरे कर्म और मैं कहां से आया यह पांच-दस मिने आप मन प्रश्ण क बिद्धि में आत्मा के थै कि इसको कहा परुफेक्ट आत्मिक स्वर्यूख में सित्थ हो गया किकि मन परश्ण करता है थै जवाब देती है कल भी बाबा ने मुहड़ी में कहा था मन सोचता है विचार करता है गुद्धि समझती है कि मैं कौन समझ में आया यह चितरने वि सूस करते मैं आत्मा इस ब्रकुटी के बीच में बैटा हूं तो पांच मिनिट अगर पांचों प्रश्णों का चिंदन करते हो मन और बुद्धी एक आगर हो फिर मैं कहां से आया परमधाम से तो परमधाम में कौन है सरुश्रक्तिवान शुबावा है शुबावा कौन पवि जीवन मुकति दाता भाग्य विधाता दिव्य बुद्धी दाता एक एक शक्ति लेलो और कमप्यर करो माँगना नहीं बाप कौन। वित्रता का सागर मैं कौन बजैसा बाप वैसा हूं मैं ठीकि बाबाने का बाप समान बनो तब बाप के साथ धर जाएंगे अगर बाप सम नहीं बने तो पीछे क्या करना पड़ेगा पीछे जाना पड़ेगा सजाय भोगने पड़ेंगी तो विधी चाहिए हमें योग में सब लोग करते हैं सारे दुनिया योग करती है लेकिन विधी है आत्मिक स्वरुप में सित्तों के बैठो और शुब बाबा से एक एक शक्ति का चिनतर कंपेर करो शुब बाबा कौन और मैं कौन प्रकाश देता है बहुत अच्छा प्रश्ण आया है कि अच्छी स्थिती बनाने के लिए कितना समय लगता है और कैसे पुरुषार्द करें तो यह यही वीधी से अगर एक मूर्ली के पॉइंट और सबेरे पंदरा मिन अधा गंटा शाम को अधा गंटा अगर आप कम से कम एक से कहा मैं पतित आत्मा को पावन करता हूं I am the purifier तो अगर विधी पुरुव कैसे नहीं नीन आ रही है फोन भी उठा रहे है इससे भी बात कर रहे हो उससे भी बात कर रहे है एक सार्ट दोनों दोतियों इसे काम नह योग किसी अलिये कर रहे है अपने लेकर रहे हो अगर इस विधी पुरवक करते हो अच्छी स्तिति बना च कि आपके स्मृत्तिमें सारा दिन क्या है बाबा का ग्यान ग्याना फूरां एक मुरली के पॉइंट एक के काम करो दोतीयन कम करता होकर नहीं तो तो एक पागे करो, एक मुरली का पॉइंट आप बुद्धि में रखो, और सारा दिन अगर है ये स्मृति जान, किसी ने कब पूछा तुरन बता सकते हो, किसी ने फोन किया, तुरन बता सकते है, आज बावा ने तो आपके स्मृति से स्थिति बनती है, अपने आप स्थिति करना, ये सारे आचरन जो है न, वो अपने आप आएगा, जैसे स्मृति, वैसे स्थिति, वैसे आपके आचरन, और कौन एक बहुत अच्छा कोश्चन आया है, कि गुन को कैसे, गुन और अलंकार को कैसे अपने जीवन में धारन करें, वास्तों में, शिव बाबा सरुशक् भक्ति का शब्द एड़ करता है, सरुशक्तिवान है, तो जैसे आप योग में एक लेते हो, पवित्रता के शक्ति, बाबा मैं आपके जैसे पवित्र कैसे बनाओ, तो ये पवित्रता से जोडते हो, प्रकाश है, शक्ति है, तो आपके अंदर अपने आप आत्मा के अंदर तो आचरन में बहुत पवित्र चीजे आती है तो गुण जिवन होंगे तबी जिए आपके अंदर योग से शक्ति धाने योग वीधी पुर्वक करते हो तो जो वीधी बताई एक-एक शक्ति लेकर तो आपके आचरन में गुण दिखाई देते हैं जैसे सूरिय देखने में स रोज योग करते है अच्छी तरसे 15 मिनित तक बाबा से बात करते हैं तो बाबा के पुवित्र कैसे बनो आप पुवित्र किसमे हो आपका मन आपके बुद्धी आपके संसकार कैसे पुवित्र है ऐसे मुझे बनने आए क्यों मैं आपके साथ ही था मैं आपका बच्चा हू तो ऐसे बात करते हो शक्ति आपके इंदर अपने आप जिसे धूप में बैटो अपने आप पसे न निकलता है शक्ति भर जाती है ब्रादा जी जौला मुखी योग क्या है जौला मुखी योग जो अब भी आपको बताया कि आत्मा समझ कर परमधाम में बुद्धी जितनी मिन एक आगर होती है अर्था एक बाबा के एक एक शक्ति लेकर के आप बात करते हो तो ऐसे आट मिनिट मिन कमी कम से कम आप बाबा से जुड़े हो योग अगनी है ज्वाला है भस्म कर देती सब कुछ योग अगनी तब बाबाने का बीज रूस्तिती में ही विकर मिनाश होते ह हुआ है हम हम घूंक कर तो वैसर अपने आप नहीं जाएंगे सिरधर अपने आप नहीं जाता है सिर्धर के लिए दवआई चाह crystall है दवाई के विगर आप सिर्धर अपने आप ठीक हो जाए तो ऐसे ही यहां वैसन मुप्ति करना चाहते हैं अगर रोज जैसे आपको कहा ज्यान ग्यान मुरली क्लास आप कम से कम एक दो-तीन महेने रोज सुनके देखो और एक मुरली के पॉइंट आपके जेब में होना चाहिए जैसे तंबा को रखते हो ऐसे मुरली के पॉइंट रख आती है ज्यान का नशा जैसे स्मृति आती रहेंगी तो बुद्धी स्विकार में करेंगी अंदर के अवस्ता है साथ साथ फिर भी आप स्थूल रूप में याद आती है आज कल आवला मिलता है राम देव बाबा का तो आवले का जेब में रख दो जबी भी तंबा को कुछ खाने की इच्छा होती है तो मुँ में तंबा को रखो यह रखो आवले का बीज रखो आवला मिलता है नमकीन वाला कुछ मुमें चाहिए तो वो रखो हर चीज की सब्स्टिटूट चाहिए यह नहीं करो तो प्रेशर आया दबाओ नहीं है स्वाइच्छा से पहले आपको का वैसन मुक्ति करना चाहते हो एक ज्यान की नशा चाहिए तो यह नशा अपने आप धूलो जाएगा तो ज्यान का नशा अपने अपने चाहता है बाह सारे दिन में आपके जेव में एक मुगली के पॉइंट होना चाहिए दो तीन चार दस लोगों को सुनाते रहना चाहि अगर इनका संग ठीक नहीं ओके अरे खाव तो संग भी परिवर्तन करना पर इसे डॉक्तर दवाई देता है पत्ति भी चलिए तो यह दोनों कर सकते वाद तो वैसन से धूर हो सकते हैं संभव है मुझे कोहल士 पढ़ना है, क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है जैसे यहां है मुझे अपने जीवन में पवित्र रह– सारे कलब के अंदर LISA की जणम का अधार आए यह अगर आपने अच्छी तरह समझे लिया सारे कलब में मुझे सुक्ष सांती पवितरता चाहिए तो मुझे एक जनम भग्वान की सेवा में देना चाहिए भग्वान को अरपित कर ना चाहिए उसके श्रीमाद पर उसका श्रीमाद सबेरें पंदरा मिनिट बीस मिनिट आधा गंटा कम से कम जादा निचे आधा गंटा विधी पुर्वत तपस्या चाहिए और एक मुरली के पॉइंट आपके जीग में चाहिए यह दो काम किया तो बस सबेरें नहीं कर सकते तो शाम को करो यो अगर दोनों टाइम करते हो नमबर वन क्यों आप पुछेंगे हमारी जो अन्न है अन्न खाते हम तेको सादू सन्यासी कुछ नहीं खाते उपास रखते हैं दूद पीते तो फल खाते हम अन्न खाते हो शक्ति कहा जाएगी तो जैसे आप अमुरुत्वली योग में बैठते है वो योगी है योग कभी भी कुर नहीं विधी पुर्वक अगर अमुरुत्वले बैठते हो हमारी ब्रह्मचर शक्ति इस पैनल कोड के दोरा कुंडली नहीं कहते इसको सारे श्रीर को प्राप्त होती है ब्रेन को सबसे पहले जहें इसलिए फ्रेश रट रहें तो शक्ति को यूज करना कुमारों के लिए एक सबेरे शाम दोनों टाइम आदा अधा घंटा यो नंबर वन नहीं एक टाइम सबेरे शाम सबेरे तो करना जुरूरी है नहीं किसी कारण नाइट ड्यूटी वाले है कुछ नहीं कर सकता है शाम को तो कम पसरी दूसरा मोगली के पढ़ि ब्रता जी बीज रूप अवस्था की स्थिती का कैसे अनुबव होता है और इसको जब जूप अबस्था होता तो क्या फील होता है देखो वीज मना मैंने आपको सुनाया आत्मा समझकर परमधाम में बीज श्व बाबा है उसकी एक शक्ति लेते हो श्व बाबा पवित्रत नहीं है संबंद नहीं है संसकार देधारी के नहीं मुझे भी ऐसे बाफ समान पवित्र बनना है ऐसे एक एक शक्ति लेकर एक दो-दो मिनिट बात करते रहते हो इसके बीच में कोई भी दूसरे विचार नहीं आया तो उसको कहते हैं आप फूरस्तित होगे एक आग्र होगे ह यहां भी मन बुद्धी परमधाम में गई एक मिनिट बाबा की याद बिसम्रा और कुछ याद आया और किसका फोन आया क्यों आ रहा है बुद्धी का यूज ठीक नहीं हो रहा है तो बुद्धी का यूज होने के लिए पहले सुनाया मन और बुद्धी को एक पहले करना आ अधात योग में अगर आदा घंटे विटे एक सेकंद भी आपका वेर्थ विकल माया तो चुड़ दो उससे मुप्त ब्राता जी एक किर्थी अगरवाल भेहन उनका कोश्चन है एकागरता की सक्ति को कैसे बढ़ाएं एकागरता दुनिया में हमको सिखाया आज तक सारे करना था यह कौन कहा रहा है बुद्धी यही इस इश्वरिय विश्विध्यालय में नंबर वन राज योग स्वामी विविकला जोग सिखाया यह राज जोग क्या है मन और बुद्धी एक करना कैसे करेंगा हाथ जोड़ो तो नमस्ते नहीं किते विद्धी है छोटी अंग को से देखता हो अभी योग में बैटा इदर उदर देखना नहीं मुख से कुछ बोलना ने हाथ पाव इलाना ने डिटायच करें शरीर का यूज ने करें बुद्धी शरीर को ओर देती है मच्च पैट गया आए करो यहां खुजली हो रही है बुद्धी बताती मैडवेक् यह पांच प्रशन अगर आप पहले प्रयोग करके देख लो मैं कौन मेरा रूप मेरे गुण मेरे कर मैं कहां से इन पांच प्रशनों के बीच मन ने प्रश्न किया बुद्धी ने जवाब दिया इसके बीच में और कोई विचार नहीं इसका नाम है पूरी एक आगरता मन और बुद्धी एक हो गया ऐसे अगर रोज करते जाओ तो एक आद्रत आपके बढ़ती जाएंगे एक दिव्या वहन का प्रशन आया है अम्रत वेले में नीद बहुत आती है उसके लिए क्या करें अम्रत वेले यो नीद आने का कारण एक रात को हम पेट भरके खाना काते ह है दूसरा रात को खटा दही चास आचार खटी चीज नहीं खाना चाहिए टॉमेटो ऐसी चीज़न नीद की खटी चीज़ है पित्त बंदा है दूसरा रात को सोते समय एक मूदली लेलो और पढ़ते-पढ़ते सो जाओ कि मन उसको कहते है एंटर इन स्ली नींद में जाओ अच्छे विचारों में नींद में जाओ कैसे अच्छे विचार करो तो कुछ ना कुछ संसकार है तो मूदली पढ़ते-पढ़ते सुझा सबीर यह उड़ते ही मोधोलो पानी एक ग्लास फिलो बैटकर इस विदी से मन बुद्धी को चलाओ अगर नहीं चलाएंगे तो नी अग-second आप खाली ने रखते हो मन प्रश्न करता है जाएंगे यहांसे परमधान तक उसको इंगलिश में कहते है लायन क्लिएर फिर एक्षन क्लियर अगर यहां से परम्धाम तक लाइन क्लियर है बीच में दर दर का कोई विच्छन नहीं मन प्रश्ट करता है बुद्धि जवाब देता है जैसे पांच प्रश्ट बताया फिर मैं कहां से आया उपर से उपर कौन है सरुशक्तिवान शुबा कौन है वो प्रश अना कम रात को खटी चीज नहीं अगर कोई दवाई लेते हैं आजकल दवाई के अंदर भी कुछ न कुछ अलकॉल होता है उसका भी नशा होता है उसके कारण भी नींदा भी है तीसरा एक नींद का कारण है कि हमके अगर गर्मी फुल फैन लगाया एसी लगया उसमें कार्मल टेंपरेचर चाहिए मच्छर होते हैं तो ऐसे सब बातों का प्रेकॉशन रख ची देगा पर इसलिए बाबा ने बाबा के कमरा या हॉल ऐसे स्थान भी चाहिए स्थान भी एन्वार्मेंट और विधी दोनों चीच अच्छे वाता है अपने आप योग लगता है क्यों बाबा ने ऐसे बना के रखा है ना कोई वेर्थ विचार नहीं जैसे संटर में बाबा का कमरा ऐसा है संटर का हॉल ऐसा है तो यह सब ध्यान दे सकता है अगर यह दे हमारे ब्रता जी कुश्चन है हस्बेंट सेंटर जाने नहीं देते बंदन में है को और जाने हस्बंट जाने नहीं देता ना आग अगले कमरे में किचन में गैलरी में चत पर ऐसे जगह पर आके मूबी दो के पांथ दस मिनिट भगवान को याद करो मुर्ली के पाइट कही है कल और गुसा करें उसको गुसा आने का कुछ बोलने का चार्ज नहीं देना है आत्मा को योग लगाना है अगर आपके घर में मंदिर है पुजा करो मंदिर में दीपक लगा वहाँ बेठो और वहाँ बेठो के आत्म चिंतन करो मैं कौन मेरा रूम मेरा कौन है तो बहां आए मंदिर में पुजा करती है लेकिन का याद भगवान को इस प्रकार से करते हो मुरली के एक पॉइंट रखो किसी से पूछ लो सारा दिन में फोन करके संटर जाने की जरुत्मी है क्योंकि समय ऐसा है किसी घर वालों को नाराज करके अपना स्वार्थ के लिए हम इसको उदर जान से शांती मिलते जाओ अगर आगे जाके वो देखना आपसे भी आगे जाएगा लेकिन उसके विरुद काम नहीं करना ये लक्ष्टिय कि भारत की सप्यता है पती परमेश्वर का परमेश्वर तो नहीं लेकिन परमेश्वर का बच्चा है ये याद रखो ये पती मेरा कौन है भगवान का बच्चे ये शुब भावना रखो उसकी विरुद मुझे कुछ करना नहीं तो अगर उसके श्रीमत कहा उसके कहने अनुसार चलते हो आज दो तीन दिन दस दिन एक मैना तक प्रेशर में रखेगा अपना अहम दिखाएगा दिखाने दो ए एक दिन गल जाएगा लेकिन आप शुब संकल करते रहो मुर्ली सुनते रहो एक पॉइंट भूत ज्यान बिनीच है एक ही मुर्ली के पॉइंट बस सबेरे शाम जब समय मिलता है पती ऑफिस में गया दिन में खाए आराम से एक गंटा बैठो आदा गंटा बैठो घर में मं सुक्षमा है ब्रता जी पावर अप सकास एक पूरा टीम ग्रूफ है जिसमें पचास जार भावा के बच्चे हैं और डेली एक लक्ष के साथ योग करते हैं और आप उनको भी सम्मुजद कर रहे हैं लावी लावी लाइब देख रहे हैं तो उनकी लिए क्या उद्बुध में ब्रह्माद में ब्रह्मा बाबा के साथ आकास में रहे कर जो संकलब करते हो वह सकास आखास में बबाबा से सामने बैट कर बाबा को बता, बाबा ये आपका बच्चा रोज क्लास में आता है, योग भी करता है, लेकिन गुस्सा भी करता है, इस बच्चे को शान्ती की शक्ति ने दो, बाबा ये बहुत अच्छा बच्चा है, लेकिन रोज क्लास में आता है, योग नहीं करता है, गुस्सा करता है, तो उसको बाबा को परिचे देते हैं, कि बाबा का बच्चा है, तो ये सुक्ष मतन से सकाश, बाबा आप इस शक्ति दे दो, और सारी दुनिया के आत्मा को, परमधाम में बुद्धिस्ते रोगे, बाबा से बात करते करते, शुब बाबा, ये आत्मा बहुत बीमार है, ये आत्मा के अंदर ये कमी है, इसको ये तकलिफ है, एक व्यक्ति, एक देश, सारा विश्व, आत्मा उसको कहते है, पवर्फुल वाइबरेशन, प्योंकि पवर हाउस के साथ आपका कनेक्शन जुट गया, जोडने के बाद आप जो संकलब करते हो, किसी आत्मा के प्रति, उ यांसे आपने यहां मोबायल का नंबर डायल के, यहां से अमेरिका के, आपने देखा, उस होया है, खाया है, नहीं, सिदा पोस्ता है, आत्मा समझने के बाद, आपके वाइबरेशन परमात्मा के पूस्त है, लेकिन कंडिशन, पांच प्रश्चनों का जवाब है, पंदरह के आफ़ा को जो बीमार है जो दुखी है जो ज्जान में कल कोर्स करके गया अता नहीं है किसी village सखास कोई बीमार बीक्ति है कोई और किसी प्रकार के ज्वा ज्जानी है जानते हो तो उनको सब्सक्रांटे है उसको सकाश मरता जी हमारी सकाश उन तक पहुंची है नहीं पहुंची इसको कैसे पतल आएंगे अभी पहले है कि आप जो जिस वेक्ति को देखते हो रोज देते हो देखना थोड़ी समय का जिस डिपेंड्स वान इवर प्यूरिटी आपका मन जितना स्वच्छ है उतना ज हाथ काले है काले हाथ से मैं हीरा दे रहा हूं तो क्या होगा हीरा सफेद होगा हीरा भी काला होगा आपके हम के दर में रोज दे रहा हूं लेकिन उनके प्रति मेरे मन में अभी भी गलत विचार है यह मुझे दुख देता है यह मुझे ऐसा करता है किसी को मिलेंगे उसको करेंगे और योग में बैठके केंगे बाबा इस आत्मा को शान्ति के शक्ति दरो ताम नहीं करेंगे जितना आपका मन सवच्छ है सारा दिन में उस अनुसार वो सवच्छ मन जो संकल्प करता है वो शक्ति शाली वो जल्दी पहुशता है पहुश करके आप देख सकते हो सजस्चता के उपढ़ है सामने एक एक बार उसको अहम रहता है तो भी आपना काम करो क्यों कपड़े पर जो दाघटा है कितना भी घिस और वी गिसो जाताने ऑप सारे संसकार है कारें हमारा मन स्वच्छ ने हमारा मन शक्ति शाले देया है बाबा से इतना जुड़ा ने उसके कारण वाइब्रेशन जल्दी पोश्टे रहे अगर आप विधीपूर के सारे कंडिशन हो तो आपको तुरंत रिप्लाइब मिलता है सन्मुक वाला नजदीक आता है तो यह करना परता है पहल अब आपको योग करने की विधी करें सभी वातावर्ण हो कितना भी बीजी हो आप बैठते आप अपना मन बुद्धी को चलाओ बाबा ने कहा मन बुद्धी को आप ज्यान से चलाओ नहीं तो मन बुद्धी अपने पुराने संसकार के आधार से चलेगा तो आप कैसे चला और शुब बाबा से बात करूं तो योग लगाना है योग लगता ने अपने तुड़े लगेगा अपने आप फोन लगेगा तो नंबर याद रखना पड़ेगा नंबर डाइल करेंगे तो आपर जाएंगे न ब्रता जी कईयों के कुश्चन है क्या धर्मराज का पार इस्टाट हो गया है धर्मराज का पार सदाई है जब कर्म खतम पुर्णी का कर्म खतम हो गया पाप बाहर आ गया तो भोगना पड़ता है कितने लोगों को भोगना पड़ता है कितने एक्सिदेंट हो रहा है कितनी ब पांच विकारों के सबन आते तब तक समझना मेरे अंदर पाफ है वो कभी भी मन में संकल पाएगा कभी भी बाहर आएगा किसी भी रूप में excellent होगा आप बीमार होंगे कभी कोई गुसा करेगा कोई बिना मतलब का जाके परिशान करेगा कुछ न कुछ करेगा क्यों अंदर आप है जिस दिन आप समस्ते हो minimum आज से एक महिने के अंदर maximum आज से छे महिने के अंदर एक दिन भी पाँच विकारों के स्वपन नहीं आए उस दिन आप से कहना मैं कर्माती, मैं फरिष्टा, मैं पवित्रों तब-तब किसी न किसी प्रगांदर जो है वो बहार आएगा ही, नहीं आएगा ऐसा नहीं, अपने आप कर्मातीत नहीं बनेंगे अपने अप धर्मराज क्याने का नाम धर्मराज कोई नहीं, मैंने के वे कर, कोई गुसा करता है, मैंने कुछ भी नहीं किया है, क्यों गुसा कर रहा है, मैं सिदा रस्ते से जा रहा हूं, सामने वाला आकर ठकराता है, क्यों मैंने कुछ भी नहीं किया, मैं अपने सही रस्ते मेडिया है और यहां तो बरतमान में हम बहुत अच्छा इस्तमाल कर रहे हैं इसका बाबा की सेवा में पर ज्यादा तर सोचल मीडिया के कारण ही फिस्बूक इंडरनेट में लगे रहे तो इसके कारण पूरसार्थ ही नहीं होते जा रहे हैं तो यूटूब पर क्यों देखते हैं वाटसब पर आपको क्लास आएगा हमने का रोहानी ओडियो लाइबरेरी के कहे तो मुदवन में एक शांतिवन ग्यांसर जो क्लास होते दूसरे दिन आता है तो मैंने उसको कहा यह नंबर पर आप देख लो पर में यूटूब पर क्यों यूटूब के अंदर नेगेटिव पोजिटिव दोनों है यह बाहर वाले खाना किलाने आपको अच्छा खना नहीं किलाएंगे दो देंगे इसलिए यूटूब पर ज्यादा डिपेंड नहीं रहो आपको रोज आडियो पर अपना मुदली क्लास आता है ग्यान बहुत भी ग्यान ने चाहिए बहुत सुन लिया तो उसके करण जो हमारे अंदर नेगेटिव जो आज आ रहे है तो यूटूब पर जाते हो तो बहुत चीज़े है नेगेटिव बहुत देखा इसके लिए वो ठीक नहीं हमारे अगर अगर अपने जीवन को पवित्र बनाना चाहते हो अगर वाट्सवप पर भी कोई आपको ग्रूप में अगर नेगेटिव भेजता है दूसरे दिन उसको ब्लॉप करो अगर कोई पोजिटिव मैं अपने जीवन का बताता हूं मुझे एक भी कोई गलती दर उदर करने मूरली क्लास के अलावा पोजिटिव अगर किसी नेग क्यों कुछ बेजा उसको तुरंद ब्लॉप कर देता हूं हमको वह नहीं चाहिए अपने जीवन को घर बैठे अपने अच्छा अवस्ता बनाया और एक वक्ति वाट्सवप के अपने अवस्ता खराब करो तो वह अपने समझदारी है हमारी डिपेंडेंस है कि हमें पॉजि चीजे नहीं आती है तो दुनिया के कपड़े पेने नहीं ऐसे डांस ऐसे यह मनोवरत्ती को चंचल करता है जुरूत नहीं है वह देख करके वह देख देखके हम इतना सारा कलब बुड़े हो गये अब क्या करें उसके क्या मिलेगा तेमपर वरी उसके जगपर घ्यान सुन पीस ओप माइंड में देखको अच्छे क्या दांसर साते है रुहानी मदवन्द के द्वारा चैनल्स के द्वारा आते है ग्यान सुनो तो ऐसे गीत अच्छे च्छे सुनो ऐसे एकदम अप सन्यासी बनो नहीं का जहां नेगेटिव आता है ना चाहते वे दिखाई देता है मैंने यूट्टूब पर यह देखा कली मैंने किसको बोला तो यूट्टूब पर क्लास में भाई जी मिलता है अच्छा भी मिलता है गलत भी मिलता केता है गलत भी आता है तो फिर न चाहते वे अंदर जाता है ना तो जुरूत उसके पर डिपेंड नहीं रहो बहुत बहुत धन्यवाद भ्राताजी ओम शांते रविवार को किया जा रहा है यह अपनी तरहा की अनुखी रचनात्मक और शक्तिशाली भठी है जिसमें हम स्मार्टफोन और कंप्यूटर की मदद से इस भठी का लाब उठा सकते हैं इस भठी का लाब उठाने के लिए सिर्फ आपको पावर ओफ सकाश एप इंस्टॉल करना होगा और रविवार भठी के एक दिन पहले से आपको ज्वाला मुखी भठी के दिशा निर्देश मिल जाएंगे इस भठी के प्रोग्राम को खास बाप दादा और दादियों के प्रेणना से डिजाइन किया गया है इस भठी में हमारे महारती भाई बहनों के मार्क दर्शन में हम सभी योगा भ्यास करेंगे इस भठी की एक खास विशीषता है, भठी के लिए कुछ लाइफ प्रोग्राम, लाइफ मार्क दर्शन, लाइफ चार्ट और भठी का रिजल्ट भी आपको उसी दिन आपकी स्क्रीन पर प्राप्त होगा बाप डादा ने भी इस वर्ष को समाप्ती वर्ष का नाम दिया है, तो आओ, हम अपने पुराने संसकार, कमी कमजोरियों की समाप्ती कर, परमात्म प्रत्यक्षता का जंडा, पूरी दुनिया में लहरा दें ज्वाला मुखी लाइव भठी आयोजन हर अविवार को किया जाएगा, आपको अपने स्थान में बैठकर इस भठी का पूर्ण लाब उठाना है, ज्वाला मुखी लाइव भठी करने के लिए अभी गूगल प्ले स्टोर में पावर ओफ सकाश अप इंस्टॉल करें, और भठी का लाब उठाकर अपने समय और श्वासों को सफल करें, तपस्या अभी नहीं की तो कब करेंगे, अभी नहीं तो कभी नहीं, ओम शांते